अस्सलाम वालेकुम class, hope so all of you are fine and doing very well in your life. अच्छा भाई, अब हम ना इम्पोर्टेंस पढ़ेंगे रिएक्शन की, जिसके ना कुछ पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो होप सो आप सब इसको अच्छे से समझेंगे ताकि आप लोगों को आगे डिफ़िकल्टी ना हो। देखो केसी जो होती है ना, उसकी डिपेंडिंग जो होती है ना, वो बेसिकली रिस्पॉन्सेस पे होती है। मतलब आप Chemical Equilibrium कांस्टेंट को कैलकुलेटिंग कांस्टेंट ही नहीं सिर्फ कह सकते कि इससे आप सिर्फ प्रोडक्ट और रिएक्टेंट जो है उसके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जो है वो ही नहीं मालूम कर सकते, बल्कि इसके और भी बहुत चीज़ होती है। जैसे आप केमिकल रिएक्शन की डायरेक्शन निकाल सकते हैं कि भाई ये रिएक्शन किस डायरेक्शन में हो रहा है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो रहा है, रिवर्स डायरेक्शन में हो रहा है, बैकवर्ड कैसी में हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास आपके पहला लिखा हुआ है direction of chemical reaction. For example when dealing with the reversible reaction, जब आप रिवर्सिबल रिएक्शन के साथ डील करते हैं, ठीक है, it is critical to determine the reaction direction. अब आप आप, आप किसके साथ कर रहे हैं डील? आप कर रहे हैं रिवर्सिबल रिएक्शन के साथ। सबसे पहले तो ये बात जहन में रखना, फिर जो समझाना चाह रही हूँ वो समझो। अगर मैं पूछूँ कि रिएक्शन किस डायरेक्शन में हो रहा है, नहीं बता पाओगे, नहीं बता पाओगे ना। फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ कि भाई हम अमोनिया जो है ना वो बना रहे हैं नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से, कैसे बनता है? ये हमारे पास है N two plus H two three और हमारे पास बनता है टू एन एच थ्री, ठीक है। ये हमारे पास रिएक्शन है, अपने पास ज़रा इसको लिख लो क्योंकि अभी मैं मिटा दूंगी। ये हमारे पास रिएक्शन है जिसके अंदर ये क्या है, अमोनिया जिसको हम बना रहे हैं नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से। मैं बात किसकी कर रही हूँ, रिवर्सिबल रिएक्शन की। तो बेटा we must optimize the process. आपको ना सबसे पहले प्रोसेस को ना समझना पड़ेगा, ठीक है। तो अब देखो ये थोड़ा सा ना मुश्किल होता है, क्रिटिकल होता है। Forecast the reaction condition at any given time, कि आप ना एट किसी भी टाइम में आपसे पूछूँ कि भाई किस डायरेक्शन में हो रहा है, आप नहीं बता पाए। रिएक्शन का जो क्वोशेंट है हमारे पास क्यूसी, ये आपकी हेल्प करेगा प्रोडक्शन में, ठीक है। कैसे? It has same mathematical structure as Kc. जैसे Chemical Equilibrium का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन आप पीछे पढ़ के आ रहे हैं प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, ऐसा ही इसका भी हैगा, ठीक है। केसी जो है ना, लेकिन ये किसके दरमियान, क्यूसी, सॉरी केसी, एक हमारे पास केसी है, याद रखना, एक केसी है एक क्यूसी है, दो चीज़ें। केसी जो है वो किसका, आ, किसके दरमियान रिएक्शन है? केसी जो है वो हमारे पास है केमिक, हमारे पास Chemical Equilibrium कांस्टेंट, और क्यूसी हमारे पास क्या है? क्यूसी हमारे पास है रिएक्शन कोशेंट। क्या है? रिएक्शन कोशेंट, ठीक है। किसके दरमियान का रेशो, केसी किसके दरमियान का रेशो था? अगर मैं केसी की बात करूं, केसी हमारे पास था Product upon reactant. QC किसके दरमियान क्या होगा बेटा? क्यूसी जो है ना वो रेशो है real concentration computed at a given moment, not a ratio of equilibrium concentration. जो आपको जो भी कंसंट्रेशन क्यूसी की रियल कंसंट्रेशन गिवन होगी वो, ठीक है, ना कि वो रिएक्शन जो हमारे पास इक्विलिब्रियम की होगी, ठीक है। अगर, अगर आप केसी और क्यूसी को आ, क्या कहते हैं कंपेयर कर लो, ठीक है, तो आपको ना इनकी तीन कैटेगरीज मिलेंगी। या तो आपके पास क्यूसी जो है वो केसी के जितना होगा, या क्यूसी जो है वो केसी से बड़ा होगा, या क्यूसी जो है वो केसी से छोटा होगा, यानी क्यूसी की वैल्यू। अच्छा, ये बराबर होना, एक वैल्यू बड़ी छोटी होना, इस, इससे, इससे मैं से आप क्या बताना चाह रही हैं बेटा? क्यूसी जो है वो हमारे पास केसी के इक्वल है। इससे मैं बताना चाह रही हूँ कि जो एक्चुअल प्रोडक्ट, अगर मैं पहला केस, पहले केस की बात करती हूँ कि क्यूसी जो है वो केसी के इक्वल है, तो इससे मैं क्या बताऊँगी, इससे मैं बताऊँगी कि एक्चुअल प्रोडक्ट और रिएक्टेंट कंसनट्रेशन जो है ना वो इक्वल है, तो हमारे पास रिएक्शन कैसा है, स्टेबल है, सिस्टम हमारे पास स्टेबल है, ठीक है, क्योंकि इक्विलिब्रियम कंसनट्रेशन है, इसके अंदर कोई और फर्दर बात नहीं करेंगे। लेकिन अगर मैं बोलूँ क्यूसी जो है वो केसी से छोटा है, तो हमारे पास इसके अंदर क्या चीज़ ज़्यादा है, इसके अंदर इंक्रीज इन प्रोडक्ट कंसनट्रेशन, यानी कि प्रोडक्ट ज़्यादा है। अगर प्रोडक्ट ज़्यादा है तो हमारे पास फॉरवर्ड रिएक्शन होगा। मतलब, मतलब देखो हमारे पास केस होता है QC is equals to KC, ठीक है। अगर QC is equals to KC है तो जो हमारे पास प्रोडक्ट बनना है और रिएक्टेंट बनना है तो दोनों इक्वल होंगे, यानी कि रिएक्टेंट, रिएक्टेंट जो भी होगा वो किसके इक्वल होगा, वो इक्वल होगा प्रोडक्ट के, ठीक है। अगर क्यूसी जो है वो केसी के इक्वल है, मैं पहले केस की बात कर रही हूँ, रिपीट करवा रही हूँ, तो इसमें हमारे पास सिस्टम कैसा होगा, सिस्टम स्टेबल होगा। लेकिन अगर हमारे पास क्यूसी जो है वो हमारे पास छोटा है केसी से, ठीक है, फॉर एग्जांपल if, अगर मैं बात क्या कर रही हूँ, इफ़ अगर, अगर ऐसा है तो जो आपके पास, अ, तो इसमें क्या होता है, इसके अंदर हमारे पास जो होता है ना वो रिएक्टेंट ना कम होता है। रिएक्टेंट क्या होगा, रिएक्टेंट आपके पास कम होगा प्रोडक्ट से, यानी कि प्रोडक्ट ज़्यादा होगा और रिएक्टेंट जो है वो आपके पास कम होगा। तो ऐसा रिएक्शन जो है ना बेटा वो होता है फॉरवर्ड रिएक्शन। कौन सा रिएक्शन होता है, वो होता है forward reaction. Is that clear? ठीक है, यानी कि एडिशनल प्रोडक्ट्स बनने जब ही। अच्छा, अगर तीसरा केस देखो, तीसरा केस इफ क्यूसी, अगर क्यूसी जो है वो बड़ा है केसी से, क्या मतलब होगा इसका? इसका मतलब ये होगा कि प्रोडक्ट जो है वो कम है, उल्टा हो जाएगा ना भाई, सेकंड केस का उल्टा हो जाएगा कि हमारे पास रिएक्टेंट ज़्यादा है और प्रोडक्ट की वैल्यू जो आ रही है वो कम आ रही है, मतलब आप जितना रिएक्टेंट दे रहे हो ना उससे कम हो रहा है, तो आपके पास प्रोसेस कैसा होगा, रिवर्स होगा, ठीक है। अच्छा भाई, ये आपको पिक्चर दी हुई, ये आपको इक्विलिब्रियम नज़र आ रहा है जब दोनों इक्वल हैं, जब क्यूसी कम है तो फॉरवर्ड, जब क्यूसी ज़्यादा है तो रिवर्स। मैं अगर आप लोगों का पेपर कंडक्ट करूँगी तो मैं ये काम ज़रूर करूँगी कि मैं ऐसी पिक्चर्स बना के दे दूँगी और बोलूँगी कि भाई बताओ इसके अंदर क्यूसी जो है, जैसे फॉर एग्जांपल पहली बारी मैंने दे दिया और मैं आपसे पूछूँगी क्यूसी जो है वो केसी से क्या है, तो आप लोगों को मैथमेटिकल साइन पता होना चाहिए कि ये ज़्यादा है, ठीक है। मैं क्या बोर्ड वाला भी दे सकता है भाई, मर्ज़ी के मालिक हैं। Extent of chemical reaction. At a certain temperature the extent of a reaction is measured. आप किसी एक टेम्परेचर के ऊपर ना रिएक्शन का एक्सटेंट मालूम कर सकते हैं। इसका मतलब क्या है, देखो मैग्नीट्यूड जो होता है ना इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का, वो कैसे प्रिडिक्ट किया जाता है वो केमिकल रिएक्शन के स्कोप से पता चलता है। बेसिकली उसका स्कोप क्या है, मतलब हो सकता है कि मैग्नीट्यूड जो है आपका वो हाई भी हो सकता है, लो भी हो सकता है, मीडियम यानी मॉडरेट भी हो सकता है, कि किसी भी एक्सटेंट पे हो सकता है वो केमिकल रिएक्शन के। अगर केसी जो है वो बहुत स्मॉल है, कम है, तो reaction with low Kc never finish, कभी भी ख़त्म नहीं होंगे। This is maximum reactant concentration and minimum product concentration. देखो केसी से आपको क्या मिलेगा, केसी से बेसिक बेसिकली समझ लो केसी से आपको प्रोडक्ट का पता चल जाएगा। केसी बहुत कम है तो बेटा प्रोडक्ट भी बहुत कम है, यानी कि रिएक्टेंट बहुत ज़्यादा है और आपके पास जो प्रोडक्ट है वो बहुत कम है, तो आपका जो रिएक्टेंट है वो आराम आराम से आराम आराम से आपके प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा, तो ये रिएक्शन कभी भी ख़त्म नहीं होगा, सही है। तो इसको हम कहते हैं रिवर्स या बैकवर्ड। अभी हमने जो केस पढ़ा था, हमने कौन सा केस पढ़ा था, हमने पढ़ा था अगर क्यूसी जो है वो ज़्यादा हो केसी से तो क्या होगा, रिवर्स होगा। अब समझ आ गया रिवर्स या बैकवर्ड रिस्पॉन्सेस क्या है। केसी ज़्यादा होगा भाई क्या होगा, फॉरवर्ड रिएक्शन होगा। इसका मतलब क्या होगा कि आपका रिएक्शन कंप्लीट भी होगा और प्रोडक्ट भी ज़्यादा से ज़्यादा बनेगा और रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कम होगी, यानी जितना भी रिएक्टेंट होगा उससे प्रोडक्ट बन जाएगा मैक्सिमम, ठीक है। अच्छा भाई <clears throat> अगर केसी ना तो बड़ा हो ना छोटा हो, यानी कि बराबर हो, ठीक है, रिएक्शन जो होते हैं ना ऐसे मॉडरेट कहलाते हैं। इसके अंदर इक्विलिब्रियम के अंदर हम मानते हैं इसको, मतलब ये जो आप तीनों केसेस पढ़ के आए ना उसकी फर्दर मोर थी explanation on basis of extent of chemical reaction. Hope so समझ आ गया होगा। Now do you know कि इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जो होता है ना वो certain certain group of equilibria such as for weak acid, weak bases and auto ionization of water and slightly soluble salts, कि भाई ये जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है ना वो इन सब के लिए एग्जिस्ट करता है। बस सिंपल से इतनी बात कह रहे हैं, मज़ा नहीं आया खैर इस बात में। अब कहने टेस्ट योर सेल्फ, आपसे कहा गया है।
आपको वैल्यू निकालनी है केसी की। रिएक्शन जो है वो आपको टेम्परेचर दिया हुआ है, ठीक है, और आपसे कह रहे हैं रिएक्शन जो है वो 48 हो रहा है। At a particular instant the concentration of H2, I2 and HI are found to be 0.2 respectively आपको दी हुई है, यानी कि H2 और I2 की आपको ये गिवन है, ये H2 की है, ये I2 की है और ये किसकी है, ये HI की है। अब आपसे कह रहे हैं रिएक्शन कोशेंट मालूम करें आप इसका, यानी कि QC मालूम करें फॉर गिवन रिएक्शन और प्रिडिक्ट करें इसकी डायरेक्शन भी। सबसे पहले केसी निकाल लोगे, केसी आपको गिवन है for the following reaction at seventeen, uh, seven hundred seventeen के आपके पास केसी कितना है, केसी की वैल्यू है 48। तो अब आप इसके अंदर क्यूसी की वैल्यू निकालोगे, फिर आप देखोगे क्यूसी की वैल्यू केसी से क्या है, बड़ी है, छोटी है, बराबर है, फिर आप डायरेक्शन बता दोगे, बस सिंपल आसान, ठीक है। हमने अभी क्यूसी पढ़ा था, कहाँ गया हमारे पास क्यूसी? क्यूसी हमारे पास क्या होता है, एक सेकेंड। अच्छा, हमारे पास क्यूसी क्या होता है, क्यूसी जो होता है ना बेटा, यहाँ हमने पढ़ा था कि हमारे पास ये रहा क्यूसी, हमारे पास रियल कंसनट्रेशंस में, ठीक है, और computed at a given moment, not a ratio of equilibrium concentration. ये रेशो होता है रियल कंसनट्रेशंस का, ठीक है, जो भी रियल कंसनट्रेशंस आपको गिवन होगी ना उसका होगा। मैं इंशाल्लाह इसके ना कुछ और क्वेश्चंस भी सॉल्व करवा दूंगी। उसके बाद आपसे कहा गया match each of the following with the appropriate diagram. आपको कहा गया है कि स्मॉल केसी जो है indicates the reaction mixture mostly contains reactants. भाई आपको यहाँ पे ना दो कलर नज़र आ रहे हैं, ठीक है, इसमें देखिए दो कलर की बॉल्स नज़र आ रही हैं, रेड और ग्रीन, ठीक है। अब आप अगर इसके अंदर काउंट कर लें कि रेड ज़्यादा है या ग्रीन ज़्यादा है तो आपको पता चल जाएगी दोनों में से ज़्यादा क्या है। फिर आपने उस हिसाब से आ, क्या कहते हैं इसको कंपेयर करना हैगा कि किसकी केसी की वैल्यू ज़्यादा है या कम है। प्रोडक्ट ज़्यादा हुआ तो केसी की वैल्यू ज़्यादा है, बस सिंपल। अगर ग्रीन बॉल इस साइड में आपको कैसे पता चलेगा, अगर ग्रीन बॉल की वैल्यू जो भी आएगी, छोटी बड़ी या इक्वल, पता चल जाएगा केसी क्या है। यहाँ पे रेड से पता चलेगा और यहाँ पे भी डार्क ग्रीन से पता चलेगा, ठीक है। ये आप लोगों का करने का असेसमेंट असाइनमेंट है, तो ये मैं नहीं करवा रही, अगर कोई डिफ़िकल्टी हो तो पूछ लेगा। बाकी समरी है <clears throat> यहाँ पे आपको दोबारा दिया हुआ है, under non equilibrium conditions reaction quotient is defined as the ratio of the product of active masses of reactant and products raised to the respective stoichiometric coefficient. अच्छा भाई, यहाँ आपको न्यूमेरिकल्स गिवन है इसके।
तो होप सो आप लोग कर लेंगे, ये क्वेश्चंस हैं। कोई भी मसला हो, कोई डिफ़िकल्टी हो तो बता दिएगा, इसके Numerical सॉल्व करें। ये दोबारा से वही डायग्राम आ गई, बड़े मज़े की चीज़ है भाई, बुक तो बहुत ज़बरदस्त आई है, इसको करो, कोई मसला हो तो पूछना। अब केमिकल रिएक्शन ये आपको देखो दोबारा से ना इस चार्ट को ना सब अपने पास ड्रॉ करो, कंसेप्ट डायग्राम है कि इसके अंदर आपको हर चीज़ बताई हुई है कि रिएक्शन की डायरेक्शन क्या है, कि उसी के सी के इक्वल होगा, यानी कि पूरा चैप्टर जो आप इतना बड़ा पढ़ के आने वो इतने छोटे से उसके अंदर उन्होंने आपको अरेंज कर कर दे दिया है। होप सो आपको चैप्टर समझ आ गया होगा। इसकी चार पार्ट्स की वीडियो है, चारों पार्ट्स को देखें, कोई भी मसला, कोई भी कन्फ्यूजन, कोई भी सवाल हो तो आप लोग पूछ सकते हैं।